देखिए जिसे हम संस्कार कहते हैं, वो एक समाज का समूहिक कर्म है। इस संस्कृती में हमने संस्कार बनाए रखने के लिए बहुत सी चीजें की। आज भी गाउं में कई बार हिंसक जड़पे हो जाती हैं। अगर ऐसे लोगों के बीच विवा हो जाए, जो अपने कुलवंश को मिला देते हैं, जो एक तरह से अपने कुलवंश की रेखा को धुन्दला कर देते हैं, ये कोई उँच नीच की बात नहीं है, वो इसे बनाये रखे हुए हैं, ताकि इस कुल, इस कुलवंश के लिए उनक उसी कुलवंश के लिए मददगार होते हैं, इसलिए सिर्फ उसी कुल के लोग उस मंदिर में जाते हैं, बाकी नहीं जाते, क्योंकि वो उनके लिए कारगर नहीं होता, तो उन्होंने लोगों के इस कुलवंश के नक्षे को बनाये रखा, और वो 10-12 पीडियां पीछे दे प्रश्ट किया जा रहा है। जो एक विशेश जाती अकुल हैं। इसी तरह इसमें सुनार हैं, बढ़ाई हैं, लोहार हैं, जो लोग कारिगर हैं। मगर एक सुनार की बेटी लोहार के बेटी से शादी नहीं करेगी। वे वहीं शादी करेंगे, क्यूंकि ये संसकार हैं। देखिए ऐसा लग सकता है, अरे ऐसा कैसे हो सकता है, क्यूं कोई किसी भी परिवार में जन्म लेकर ये काम नहीं सीख सकता। ये अलग बात है, मगर ऐसा पाया गया है, चुहों के साथ एक प्रयोग किया गया। उन्होंने ये किया, उन्होंने किसी चीज वगेरा पर एक चैरी ब्लॉसम की खुश्बू डाली। जब चुहा उसे खाने गया, तो उन्होंने कुछ बार उसे बिजली का जटका दिया। और आपको पता है, चुहे की अगली साथ पीडियां कभी चैरी ब्लॉसम की खुश्बू के आसपास भी नहीं कई। चैरी ब्लॉसम की गंध का मतलब उन्हें भाग जाना है, क्यूंकि ये संसकार है, जो उन्हें माबाप से मिल रहे हैं। ये सूचना ट्रांसफर हर समय चलता रहता है। अब हम बात करते हैं कि कैसे पेड आसपास में लेंदेन करते हैं। ये सब जब हम पहले बोलते थे तो इसे मुर्खता समझा जाता था। जैसे मेरी परदादी, सिर्फ चिडिया और चींटियों वग्यारा को खाते देख, उनकी आँखों में आसू आ जाते थे। और अगर आप पूछें, आप क्यूं नहीं खा रहीं, वो कहती मेरा पेट भर गया है। और उनका पेट भर जाता था। उन्हें पूरा पोशन मिलता था, कोई इस पर सवाल नहीं कर सकता था क्योंकि वो 113 साल तक जीवित रहीं। तो आज धीरे धीरे इस बारे में बातें हो रही हैं, मगर सिर्फ भौत एक संदर्व में किस तरह शारीरिक रूप से पोशन मिल रहा है, ऐसा हो रहा है, ये साजा हो रहा है, ये सब। मगर भौत एक चीजों से परे, जीवन है जिसमें लेन देन हो रहा है, तो उन्होंने लोगों पर बहुत ध्यान केंद्रित किया, ताकि एक संसकार बने, एक समुह के लिए लोगों का एक संसकार होता है, दूसरों का अलग संसकार होता है, तो उनमें वो गोण और वो जीव प्रभाव करना शुरू कर दिया, सुनार को लगता है कि वो लोहार से श्रेष्ट है और आप जानते हैं, ऐसी समस्याइं बाद में आएं, मगर जिस तरह से उसे बनाया गया था, वो ग्यान, कुशलता और तमाम तरीके प्रदान करने का एक पर्फिक्ट तरीका है, मगर वो जैसे कि मुंबई में रहते हुए, क्या आपके अंदर एक मुंबई वाला संसकार नहीं है, है ना, उसका अपना संसकार है, तो इसी तरह हर समुदाय, हर समाज के अपने संसकार हैं और लोग संसकार से भी अपना जीवन अच्छा या बुरा बना लेते हैं, संसकार से उपर उठने के लिए आपको आध्यात्मिक प्रक्रिया की जरुवत होती है। वरना कोई इंकार नहीं कर सकता कि वो अपने परिवार, समाज, कैसी भी धार्मिक क्रियाओं से प्रभावित नहीं रहे हैं। वो उन चीजों को ना करते हुए भी प्रभावित होते हैं, है ना। झाल झाल झाल